अगर हम social insects के बात करें तो social insects के अंदर बहुत सारे cost मौजूद होते हैं पर जैंपल अगर हम honey bee की बात करें तो एक honey bee की जो colony है उसके अंदर different किसम के organisms मौजूद होते हैं एक honey bee की कालोनी के अंदर drones मौजूद होते हैं उसकी कालोनी के अंदर workers या soldiers मौजूद होते हैं इसी तरीके से honey bee की कालोनी के अंदर queens मौजूद होती हैं अब हम यह discuss करते हैं कि एक कालोनी के अंदर जो मुक्तलिफ किसम के organisms हैं उनका role क्या है सबसे पहले हम ड्रोन्स की बात करते हैं तो ड्रोन्स बेसिकली मेल एनिमल्स है और इनका काम फर्टिलाइजेशन है और एक जो हाइफ है उसके अंदर सौ से पांसो जो मेल या ड्रोन्स मौजूद हो सकते हैं और ये जो मेल्स होते हैं बेसिकली ये प्रोड़क्ट ओफ अन्फर्टिलाइज़ एक्स है यानि ऐसे एक्स जो फर्टिलाइज नहीं हो पाते उसके नतिजे में ये ड्रोन्स बनते हैं ये मेल्स होते हैं और इनका काम सिर्फ रिप्रोड़क्शन है इसी तरीके से कॉलूनी के अंदर जो queen होती है ये basically female है और ये fertilized eggs से बनती है और एक जो queen है ये बाकी females की तरह ये आम food के उपर feed नहीं करती बलके ये खास किसम की feed जिसको royal jelly कहते हैं उसके पर feed करती है और सिर्फ queen egg produce कर सकती है बाकी जो females होती है वो workers कहलाती है ये जो workers है इनका काम reproduction नहीं है basically जो workers है ये female है अगर ये चाहें तो ये भी reproduce कर सकती है लेकिन ये ऐसा नहीं करती है एक colony के अंदर सिर्फ एक queen मौजूद होती है जो ये freezer सर अंजाम देती है क्योंकि अगर एक colony के अंदर जादा queens मौजूद होंगी तो उनको royal jelly के पर feed करना पड़ेगा और उससे जो eggs की जो production है उसकी quality effect हो सकती है तो basically जो workers होते हैं workers का काम ये होता है कि colony की हिफाज़त करना उसको protect करना इसके लावा जो queen है उसको royal jelly के उपर feed करवाना इसी तरीके से जो young ones हैं उसकी look after करना इसी तरीके से ये अगर एक colony के उपर कोई attack होता है तो उस attack से colony को बचाना तो basically जो workers हैं ये बहुत important जो price हैं वो सर अंजाम दे रहे होते हैं तो अगर ये workers मौजूद ना हो तो जो colony का जो survival है वो खतरे में पड़ जाता है और एक जो colony हैं उसके अंदर workers की तादाद वेरी कर सकती है इनकी तादाद 10,000 से 50,000 तक हो सकती है या इससे भी ज्यादा हो स जो workers हैं क्योंकि ये females हैं हमने ये कहा कि अगर ये चाहें तो ये भी reproduction कर सकती है लेकिन अगर एक colony के अंदर जादा जो female है वो reproduce करेंगी तो उससे x की जो quality है वो effect होगी और उससे जो offspring पैदा होंगे वो भी weak हो सकते हैं तो इससे बचने के लिए ये जो workers हैं ये कुर्बानी देती है बिसिकली ये एक पिनॉमरा जिसको altruism कहते हैं वो सर अंजाम दे रही होती हैं तो ये खुद जो है sacrifice करके एक female को allow करती है कि वो generation को आगे continue करें लेकिन जो है इसके साथ साथ जो है क्योंकि ये जो workers हैं ये queen के close relative होती है इस वजा से बहुत सारे genes ये उनके साथ share कर रही होती है तो जब queen reproduce करती है उसका जो genetic makeup है next generation के अंदर transfer होता है तो automatically ये जो workers हैं इसका जो genetic makeup है वो भी आगे transfer होता रहता है